न तेरे आने की खुशी, न तेरे जाने का गम। अरे बीत गया वो दौर जब तेरे दीवाने थे हम। साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही है। बोडमास रूल का ये पांचवा पार्ट है। लेवल थ्री के क्वेश्चन चल रहे हैं। मैंने इसको पार्ट पार्ट बाई लेवल में बांटा था, आसान और हार्ड क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये लेवल थर्ड है। इसके पीछे के दो लेवल और आसान थे। ये क्वेश्चन मैंने करवाए हैं एक दो, पिछली क्लासों में इनको आपने देखा होगा, स्क्रीनशॉट ले ले सकते हैं आप इनका। आइए आज इसके आगे बढ़ेंगे एक और कदम। अब ये क्वेश्चन देखिए, क्या करना है, इनको हल करना है। और इस क्लास को पूरा एंड तक देखना अगर आपको मैथ सीखना है तो। ये कोई रील नहीं है कि ऐसे ऐसे खिसकाया, कुछ नया आया, कुछ नया आया, कुछ गंदा सा देख लिया, ऐसा कुछ नहीं होने वाला यहाँ पे। पढ़ना है, कुछ सीखना है तो मेरे साथ बने रहना है। आइए सबसे पहले बोडमास रूल में ब्रेकट हल करते हैं। ब्रेकट में भी क्रम होता है, रेखा कोष्ठक, छोटा कोष्ठक और फिर ये वाला मझलका कोष्ठक और लास्ट में ये बड़का कोष्ठक या स्क्वायर बॉक्स बोलते हैं इंग्लिश में, इसको हल करते हैं। ठीक है, इसमें देखिए तीन तरह के कोष्ठक हैं, मझला है, छोटा है और बड़ा है। तो सबसे पहले छोटा कोष्ठक हल करेंगे। छोटा कोष्ठक यहाँ पहले भी है, इधर भी है, तो हम कुल से छोटा कोष्ठक का सफाया करते चलेंगे। यहाँ पे दो और अठारह में से तीन गया तो पंद्रह, कुछ नहीं है बीच में चिन्ह तो गुणा लगेगा। ये मैंने छोटा कोष्ठक को कर दिया यहाँ से फिनिश, तो ये हो गया डन। अब प्लस पाँच, इसमें से घटेगा बारह में से सात घटेगा पाँच आएगा। सबको पता है बारह में से सात घटेगा पाँच। हम्म, आगे बढ़े, आओ चलो। अब क्या होगा, अब इसके बाद करते हैं साथियों मझला कोष्ठक हल। मझला कोष्ठक का इसमें गुणा करेंगे तो पंद्रह दूना तीस और प्लस ये पाँच और ये गुणा पाँच। अभी हम सिर्फ कोष्ठक पर फोकस कर रहे थे। अब यहाँ पे देखो तीस और प्लस फिर गुणा पहले करेंगे पच्चीस और ये हो जाएगा आपका फिफ्टी फाइव यानी पचपन। किसी को इसमें कोई परेशानी नहीं ना, तो लिख लीजिए इसको। और जो हमारे नए नए मेहमान हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि बिल्कुल फ्री पढ़ पाएँ। अब तक मैं बड़ी बड़ी क्लास के चक्कर में आपको काफ़ी छोटी क्लास इसलिए नहीं दे पाता था क्योंकि आप मतलब चाहते थे बड़ी क्लास। बड़ी क्लास में देखो दिक्कत क्या होती है, आप लोगों के मन में होगा कि अब बड़ी बड़ी क्लास काहे को नहीं देते हैं। तो देखो बाबू दिक्कत वास्तव में ये है ना बड़ी क्लास में कि आपको मान लीजिए बोडमास रूल पढ़ना है तो आप यूट्यूब पे गूगल पे सर्च करोगे बोडमास रूल, तो ऊपर हमने लिखा है कि समर्पण बैच पार्ट पाँच बेसिक मैथ सीखो जीरो से, तो आप उसको काहे खोलोगे? जो लिखा होगा ऊपर बोडमास रूल सीखो शुरू से फलाना क्वेश्चन, आप उसको देख लोगे।
अगर आपने खोजा त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं, अब मैंने पढ़ाया है उदय बैच पार्ट नौ में, यूट्यूब पे आ गया basic math Uday batch part नौ, काहे को देखोगे? इस तरीके से दर्शक बहुत कम पहुँच पाते हैं वहाँ तक। ऐसे दर्शक जो बिल्कुल सीरियल सिस्टम से पढ़ना चाहते हैं कि हाँ मुझे जो है बेसिक बिल्कुल जीरो से टॉप तक पूरा पढ़ना है, वो देखते हैं, ऐसे बहुत कम मिलते हैं। ठीक है? तो अगर आप भी उसमें कहें कि आपको बिल्कुल बेसिक एकदम शुरू से अंत तक टॉप तक पढ़ना है तो आप कमेंट करिएगा वीडियो में, हम आपको वो देंगे क्लास रेगुलर वाली, ठीक है? PVRstudy ऐप के अंदर। आप मुझे कुछ सवाल का जवाब दीजिए, त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं? कमेंट करिए फटाफट, त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं? एक चीज अपने मन से भ्रम निकाल दीजिएगा कि ये वीडियो है, वीडियो हो या लाइव हो कोई फर्क नहीं पड़ता। सीखने के लिए ना कहते हैं गधा को भी दादा कहा जाता है, किसी से भी कुछ सीखने को मिल जाए। ऐसा नहीं कि लाइव क्लास चलेगा तो कुछ और मिलेगा। मैंने ये लाखों के सेटअप बनाए हैं आपको पढ़ाने के लिए, तो मैं लाइव भी कर सकता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता। बट एक टाइम होता है, लाइव में बहुत डिस्टर्बेंस होता है। क्यों? क्योंकि मुझे ध्यान रहता है कमेंट पर भी, बफरिंग हो रहा है उस पर भी, कोई लड़ाई झगड़ा गाली गलौज कर रहा है उस पर भी। भले हमारे टीम के मेंबर होते हैं सब मैनेज करने के लिए, बट दिमाग जाता है कहीं ना कहीं, ठीक है। लेकिन रिकॉर्डिंग में टेंशन फ्री रहते हैं कि वीडियो बाद में देख लेते हैं, सही हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो दोबारा कर लेते हैं। तो बहुत मस्त क्लास चल जाती वीडियो में, ठीक है, समझ रहे हो? ये बताओ सबसे छोटा, ये सब पढ़ाऊंगा मैं आगे क्लास में, सबसे छोटा बृहत कोण कितने अंश का होता है बताओ? सबसे छोटा बृहत कोण बता लिए? अच्छा ये बताओ कि अंडर रूट तीन बटा अंडर रूट तीन ये परमीय है या अपरमीय? बताइए। रेशनल are irrational, ये तीन क्वेश्चन आपके लिए हैं, इनका जवाब दिए बिना मत जाना जनाब। तो बस मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में। कमेंट करिएगा कि मुझे नेक्स्ट पार्ट चाहिए या आपको दो घंटे का लाइव चाहिए। कमेंट जरूर करिएगा, नीचे कमेंट करना सबको आता है। अगर आप नहीं करते हो तो फिर आप जानो आपका काम। आज के लिए इतना ही, प्रणाम।